भक्तों को shreeshivaynamstubhaym। हर हर महादेव। यदि किसी बच्चे की नेत्र ज्योति कमज़ोर हो रही है, चश्मा लगा हुआ है और आपने डॉक्टर को भी दिखाया, चश्मा हट नहीं रहा, तो उसके लिए आपको शिवरात्रि तक भी इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं। जो शिवरात्रि को उपाय होता है चश्मे वाला, उसका भी इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, काल भैरव के मंदिर में जाना है। काल भैरव या बटुक भैरव, वैसे काल भैरव के मंदिर में जाएंगे तो सही रहे। काल भैरव के मंदिर में जाकर एक तेल का दीप लगाइए और तेल का दीप लगाने के बाद में उसकी कालोच, उसके ऊपर एक कटोरी या दिया कुछ भी रखकर उसकी कालोच ले लीजिए। उस कालोच में घी मिलाइए गाय का, और गाय का घी मिलाने के बाद में उसको जो भगवान काल भैरव है उनके नयनों में लगा दीजिए, उनके नयनों में लगा दीजिए। और ये जो दीपक लगाना है आपको काल भैरव के मंदिर में ही लगाना है। वहीं पर दीपक लगा के उसकी कालोच निकालिए, उसमें फिर गाय का घी मिलाइए और गाय का घी मिलाकर भगवान काल भैरव के नयनों में लगा दीजिए। और फिर इसी जो आपने काजल नयनों में लगाया है उसी काजल को निकाल के ले आइए और अपनी आँख में लगाना प्रारंभ कर दीजिए। जिसकी नेत्र ज्योति कमज़ोर है उसकी आँख में लगाना प्रारंभ कर दीजिए। भगवान काल भैरव के इस उपाय से आपकी नेत्र जोशी, नेत्र ज्योति बढ़ना शुरू प्रारंभ हो जाएगी। साथ में यदि आपके चश्मा भी लगा हुआ है तो वह भी हटना प्रारंभ हो जाएगा। पर एक बार डॉक्टर को जांच अवश्य कराना इस उपाय को करने के बाद में। सभी भक्तों को shreeshivaynamstubhaym।